नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी फटाफट। मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। नजर डालते हैं यूपी की खबरों पर। महोबा में मजदूरी से मना करना मजदूरों को भारी पड़ गया। मना करने पर दबंगों ने मजदूरों पर लाठी डंडों व धारदार हथियार से हमला कर दिया। साथ ही अवैध तमंचों से फायरिंग भी की। हमले में आठ मजदूर घायल हो गए, जिनमें दूसरे पक्ष के भी पांच लोग घायल हुए हैं। सूचना के बाद पहुंची पुलिस ने मजदूरों को गंभीर हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया है। यहाँ इमरजेंसी वार्ड में सभी का इलाज किया जा रहा है। गंभीर रूप से दो घायलों को मेडिकल झांसी रेफर कर दिया गया है। कानपुर देहात में दिल्ली के विकास मॉडल को लेकर गांव पहुंचे आम आदमी पार्टी के विधायक गिरीश चंद सोनी ने गांव में पंचायत लगाई। चुनाव को लेकर विधायक गिरीश चंद ने आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं की नीतियां भी बताई। इसी के साथ उन्होंने गांव की दुर्दशा पर गंभीर सवाल भी खड़े किए। उनके मुताबिक आम आदमी पार्टी यूपी में पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेगी। इसके लिए उन्हें संगठन को मजबूत करने का भी जिम्मा दिया गया है। इस दौरान उन्होंने रसूलाबाद विधानसभा क्षेत्र के किसानों और ग्रामीणों से भी बात की। मैनपुरी पुलिस ने अवैध असलहा फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। इसके साथ ही पुलिस ने एक अभियुक्त को भी गिरफ्तार किया है, जबकि दो आरोपी फरार हो गए हैं। मौके से पुलिस ने चौदह तमंचा बरामद कर भारी मात्रा में असलहा बनाने के उपकरण भी बरामद किए हैं। गिरफ्तार किया गया फैक्ट्री संचालक हिस्ट्री शीटर है, उसके खिलाफ आधा दर्जन मुकदमे दर्ज हैं। दरअसल पुलिस को मुखबिर से इत्तला मिली थी कि मैनपुरी थाना किशनी क्षेत्र के एक खेत में अवैध असलहा फैक्ट्री का संचालन किया जा रहा था। इस सूचना पर पुलिस ने गांव में जाकर छापा मारा, जहां पर पुलिस ने अवैध असलहा की फैक्ट्री पकड़ी। मेरठ में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नवनियुक्त उम्मीदवार और राष्ट्रीय युवजन सभा के अध्यक्ष अमित जानी पर जान से मार देने की धमकी का आरोप लगाया गया है। हॉस्पिटल के मालिक को देख लेने और जान से मारने की धमकी के आरोप में उम्मीदवार पर थाना कंकरखेड़ा के अस्पताल संचालक राहुल ने मुकदमा दर्ज कराया है। वहीं इस मामले को लेकर कंकरखेड़ा थाना अध्यक्ष तपेश्वर सागर ने मुकदमा दर्ज कर आगे की जांच करने की बात कही है। दरअसल 21 दिसंबर को शिवपाल यादव ने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की रैली करके मेरठ के सिवाल खास विधानसभा सीट पर अपना पहला उम्मीदवार अमित जानी को घोषित किया था। अमित जानी पर कंकड़खेड़ा शोभापुर स्थित दर्शन हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर राहुल ने आरोप लगाया है कि अमित जानी ने फिर दो दर्जन हथियारबंद गुंडों के साथ अस्पताल में आकर बदसलूकी की और उनको जान से मार देने की धमकी भी दी।
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता अमित जानी ने भाजपा पर जिस तरीके से हत्या करा देने के आरोप लगाए हैं, उससे जाहिर तौर पर सनसनी पैदा होना लाजमी है। आपको बता दें, अमित जानी के आह्वान पर शिवपाल यादव, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव सिवाल खास विधानसभा में आए और सभा की, लेकिन इससे पहले पुलिस और अमित जानी के लोगों में जमकर बहस हुई। कई लोगों को गिरफ्तार किया गया, कई लोगों को जेल भेजा गया, लेकिन शिवपाल यादव ने अपनी जनसभा को कर कर सीधे भाजपा पर निशाना साधा। ऐसे में जाहिर तौर पर अमित जानी को मौका मिल गया है कि अमित जानी ने कहा है कि भाजपा हत्या कराना चाहती है और चाहती है कि इलाके में अमित जानी ना जाए, जिससे भाजपा की शाख खराब हो जाए और भाजपा को 2022 के चुनाव में शिकस्त हाथ लगे।
इटावा में रिश्वतखोर मंडी निरीक्षक का गेट पास के नाम पर रिश्वत लेते हुए वीडियो वायरल हुआ है। मंडी निरीक्षक के रिश्वत लेने के मामले के बाद शासन ने त्वरित कार्रवाई की। मंडी सचिव की जांच के बाद रिश्वतखोर निरीक्षक को निलंबित कर दिया गया है। हालांकि ये वीडियो चार दिन पुराना बताया जा रहा है, जिसमें लहसुन व्यापारी से गेट पास न बनाए जाने को लेकर निरीक्षक सोगेंद्र सिंह यादव बारह सौ रुपये की मांग कर रहे हैं। पाँच मिनट अड़तालीस सेकेंड के इस वीडियो में स्कूटी सवार व्यापारी काफी मिन्नतें करते नजर आ रहा है। यूपी फटाफट में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए News World India के साथ।